नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका FriendsAt PREPARATION YouTube channel पर, जहां मैं लेके आता हूं आपके लिए रोजाना करंट अफेयर General Studies की ये वीडियो, जिसे आप यूटिलाइज कर सकते हैं अपनी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। Which of the following condition are favourable for the formation of intensification of tropical storm? Tropical storm को फॉर्मेशन, इसके बनने में कौन सी कंडीशन फेवरेबल है, इसके रिगार्डिंग में आपके पास ये कुछ रीजन या फिर कुछ स्टेटमेंट आपको दे रखे हैं। अब आपको ये बताना है कि इन सारे स्टेटमेंट में से, यानी कि फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और ये फोर्थ स्टेटमेंट, इन सारे स्टेटमेंट में से आपको करेक्ट स्टेटमेंट चूज करना है जो कि फेवरेबल है ट्रॉपिकल स्टॉर्म के बनने के लिए। तो फर्स्ट में आपसे बोला जा रहा है the presence of the Coriolis force, first statement में आपको बोला जा रहा है। कि सेकंड में आपसे बोला जा रहा है a pre existence weak low pressure area, और थर्ड में आपसे बोला जा रहा है कि small variant in the horizontal wind speed, और फोर्थ में आपसे बोला जा रहा है कि upper divergence above the sea level. यानी कि ये चार डिफरेंट डिफरेंट रीजन आपको स्टेटमेंट की फॉर्म में दे रखे हैं कि जिसकी वजह से स्टॉर्म यानी कि तूफान वगैरह आते हैं, और आपको बताना है कि करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। तो ऑप्शन ए के अकॉर्डिंग बोला जा रहा है कि थर्ड एंड फोर्थ ये करेक्ट है। थर्ड का मतलब ये है कि हॉरिजॉन्टल विंड, यानी कि विंड जब इस तरह से चलती है इसे हॉरिजॉन्टल विंड बोला जाता है। तो इसकी स्पीड में अगर वेरिएंट हो, यानी कभी कम ज्यादा हो, तब जाकर के आप बोल सकते हो कि भाई ये ये फेवरेबल कंडीशन है। और फोर्थ में आपसे बोला जा रहा है upper diversion, upper diversion of sea level, जैसे मान लीजिए ग्राउंड है और ये सी लेवल है इसके ऊपर, ठीक है, यहाँ पे, तो इसका जो अपर एरिया ऊपर वाला ये इंपैक्ट डालती है स्टॉर्म को बनने के लिए। तो इसी तरह से बाकी रीजन भी आपके सामने, आपको बताना है कि करेक्ट आंसर क्या है। बी में आपसे बोला जा रहा है कि सेकंड एंड थर्ड करेक्ट है, सी में आपसे बोला जा रहा है first second and fourth correct है, और ऑप्शन डी में आपसे बोला जा रहा है first second third and fourth, यानी कि चारों के चारों करेक्ट है, यानी कि फेवरेबल कंडीशन क्रिएट करते हैं ट्रॉपिकल स्टॉर्म के लिए। तो करेक्ट आंसर आपके अकॉर्डिंग क्या है, क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लीजिए। अगर आप देखेंगे कि जो भी सी वाला एरिया है, ठीक है, और उसके साथ जो एरिया अटैच होता है उधर सबसे ज्यादा स्टॉर्म वगैरह आते हैं। जैसे अपनी कंट्री की बात करें तो ये जो वे ऑफ बंगाल है या फिर अरेबियन सी वाला जो एरिया इधर इस तरफ है, तो इस एरिया में ट्रॉपिकल स्टॉर्म सबसे ज्यादा आते हैं। अगर इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बात करें तो अभी क्या है कि श्रीलंका के अंदर एक, एक साइक्लोन आया जिसे बुरेवी बोला जा रहा है, उसकी वजह से ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है और वहां काफी लैंडफॉल जैसी सिचुएशन क्रिएट हो गई है, ठीक है। और इसके लिए अगर हम फेवरेबल कंडीशन की बात करें जिसकी वजह से ये स्टॉर्म बनता है, तो उसके लिए जो टेम्परेचर होगा, हाइयर टेम्परेचर यानी 26 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा टेम्परेचर इसके लिए फेवरेबल कंडीशन क्रिएट कर देता है। यानी कि आप ये कह सकते हो कि प्रेजेंस ऑफ कोरिकल फोर्स की वजह से ये सिचुएशन क्रिएट हो जाती है। और जैसे आपसे सेकंड स्टेटमेंट में आपसे बोला गया कि वी वीक लो प्रेशर एरिया में ये चीजें क्रिएट होती है। ये बात भी बिल्कुल करेक्ट है, फर्स्ट भी करेक्ट है और सेकंड भी करेक्ट है। लेकिन अगर थर्ड स्टेटमेंट की बात करें जिसमें आपसे बोला गया कि भी हॉरिजॉन्टल स्टॉर्म होना चाहिए, यानी कि विंड जो फ्लो हो रहा है हॉरिजॉन्टल होना चाहिए, हॉरिजॉन्टल नहीं होना चाहिए बल्कि वर्टिकल, यानी कि कुछ इस तरह से अगर फ्लो होता है तब जाके ये फेवरेबल कंडीशन होती है। तो थर्ड स्टेटमेंट तो करेक्ट नहीं है। अच्छा, फोर्थ स्टेटमेंट की बात करें जिसमें आपसे बोला गया कि डाइवर्जेंस जब क्रिएट होता है सी लेवल में, सी लेवल यहाँ ये और यहाँ जो डाइवर्जन क्रिएट होता है तब ये सिचुएशन क्रिएट कर देता है, ये बात भी बिल्कुल करेक्ट है। तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन सी हो गया, first second and fourth statement correct होने की वजह से। With reference to National Technical Textile Mission consider the following statement. इस क्वेश्चन में आपसे National Technical Textiles Mission के बारे में दो स्टेटमेंट दे रखे हैं, ये फर्स्ट स्टेटमेंट है और नीचे सेकंड स्टेटमेंट है। आपको चूज करना है कि करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। ऑप्शन ए में आपसे बोला जा रहा है फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन बी में बोला जा रहा है सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, और ऑप्शन सी में आपसे बोला जा रहा है कि दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है, और ऑप्शन डी में आपसे बोला गया कि दोनों ही स्टेटमेंट गलत है। तो पहले फर्स्ट स्टेटमेंट को देख लेते हैं, इसमें आपसे क्या बोला जा रहा है। इसमें बोला जा रहा है constitution of of an export promotion council, जिसे ईपीसी आप बोल सकते हैं, for technical textile is one of the its component, यानी कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ये एक, एक एज ए कंपोनेंट के रूप में इसे लिखा गया है, मेंशन है export promotion council. Second statement में आपसे बोला जा रहा है it aims to increase the use of technical textile in the domestic market, यानी इसका जो मेन एम है, यानी टारगेट आप कह सकते हो, ये है कि हमारे डोमेस्टिक मार्केट में इसे इंक्रीज करना इस टेक्निकल टेक्सटाइल को। तो ये दो स्टेटमेंट है, चलिए क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लीजिए अब। तो इस क्वेश्चन की अगर करेक्ट आंसर की बात करें, ये दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि आप ये कह सकते हो कि हमारी कंट्री में जो कॉन्स्टिट्यूशन है, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ये चीजें मेंशन है, यानी कि एक्सपोर्ट प्रमोशन और काउंसिल के लिए हमारी कंट्री में ईपीसी के बारे में मेंशन है। और ये एक कह सकते हो हमारी कंट्री में एक मिशन भी है, National Technical Textiles Mission, जिसकी वजह से ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और अभी 2020 में ही अगर हम बात करें, 2020 फरवरी में इसे अप्रूव कर दिया गया एक्सपोर्ट एक्टिविटी के लिए। तो फर्स्ट स्टेटमेंट तो करेक्ट है और सेकंड स्टेटमेंट भी बिल्कुल करेक्ट है। करेक्ट होने की वजह यह है कि हमारी कंट्री ने एक एम रखा हुआ है, टारगेट रखा हुआ है ताकि हम लोग भी एक्सपोर्ट कर सके, और वो टारगेट है हमारा 40 बिलियन यूएस डॉलर, ठीक है, जो कि अभी कह सकते हैं हमारे यहाँ मार्केट है, और जिसे इंक्रीज करके 50 बिलियन यूएस डॉलर 2024 तक इसे कर, कंप्लीट करना है, हमें ये टारगेट को अचीव करना है। तो आप ये कह सकते हो दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन सी हो जाएगा। With reference to minimum support price MSP, scheme, consider the following statement. इस क्वेश्चन में आपसे Minimum support price जो कि किसान वगैरह को दिया जाता है कि भाई अगर मान लीजिए उसने कोई क्रॉप वगैरह लगाया, उसे फायदा ना हो, मान लीजिए अगर वो हंड्रेड रुपीज अगर उसका कॉस्ट आता है, एक एग्जांपल बता रहा हूं मैं आपको, और उसे एट्टी रुपीज में उसे सेल कर रहा है, तो आपको क्लियर दिख रहा है यहाँ पे उसे नुकसान हो रहा है। तो इस नुकसान को, ये ट्वेंटी परसेंट का जो नुकसान एक तरह से आप कह सकते हो रहा है, उसको भर ठीक करने के लिए तो गवर्नमेंट उसे एक, एक Minimum support price देती है कि भी अगर आप हंड्रेड रुपीज लगा रहे हो तो वन ट्वेंटी में मैं इसे परचेज कर लूंगा, ठीक है। अगर मार्केट में इससे ज्यादा वैल्यू की मिल रही है, वन थर्टी की मिल रही है, तो आप वहां परचेज कर लीजिए, ठीक है। अगर वहां सेल कर सकते हैं आप, ठीक है, और नहीं तो फिर मैं परचेज कर लूंगा। इस तरह का एक तरह से गवर्नमेंट की तरफ से एक तरह से वादा के लिए एक प्रॉमिस की जाती है और सपोर्ट प्रोवाइड प्राइस प्रोवाइड की जाती है। और अभी जो किसान से रिलेटेड जो आंदोलन हो रहा है उसकी वजह से क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है काफी ज्यादा। तो फर्स्ट स्टेटमेंट है आपके लिए the commission for agriculture cost and price, जिसे शॉर्ट में CACP बोला जाता है, recommend MSP for the mandate crops and sugar cane. यानी कि ये जो इंस्टीट्यूशन है हमारी कंट्री में, एक कमीशन है, वो क्रॉप जितनी भी फसल होती है उनके लिए और शुगर केन यानी कि गन्ने के लिए एक Minimum support price जिसे MSP बोला जाता है प्रोवाइड करने के लिए एक रिकमेंडेशन देती है। और सेकंड स्टेटमेंट में आपसे बोला जा रहा है recommendation of CACP are not binding on the government, यानी कि अगर ये CACP अगर कोई रिकमेंडेशन देती है गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट के लिए कोई मैंडेटरी नहीं है इसे फॉलो करना, वो कर भी सकती है नहीं भी कर सकती है, यानी उसके रिकमेंडेशन को डिनाई भी कर सकती है, ये डिपेंड करता है गवर्नमेंट के ऊपर। तो ये दो स्टेटमेंट है, करेक्ट स्टेटमेंट आपको चूज करना है। ऑप्शन ए में आपसे बोला जा रहा है फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन बी में आपसे बोला जा रहा है सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, और ऑप्शन सी में आपसे बोला जा रहा है दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, और ऑप्शन डी में आपसे बोला जा रहा है कि neither one nor two, it means ये दोनों ही स्टेटमेंट गलत है। तो करेक्ट स्टेटमेंट आपके अकॉर्डिंग क्या है, क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लीजिए। तो इस क्वेश्चन के अगर करेक्ट आंसर की बात करें, इसका सिर्फ सेकंड स्टेटमेंट ही करेक्ट है, फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है। गलत क्यों है अब वो जान लेते हैं। इसमें गलत होने की वजह यह है कि हमारी कंट्री में ओनली 22 ऐसी मैंडेट मैंडेट क्रॉप है जहां पे MSP प्रोवाइड की जाती है। और हमारी कंट्री में जो commission for agriculture cost and price, जिसे शॉर्ट में CACP बोला जाता है, CACP जो रिकमेंडेशन देती है ओनली 22 क्रॉप के लिए देती है। जितने क्रॉप का मतलब है कि हमारी कंट्री में वैसे तो बहुत सारी चीजों की खेती होती है, पर सब पे Minimum support price यानी कि MSP प्रोवाइड नहीं किया जाता है, ओनली कुछ चीजों में ही की जाती है। 22 ऐसे फसल है जिसमें ये प्रोवाइड की जाती है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट गलत होने की वजह ये है। बाकी सेकंड स्टेटमेंट जिसमें आपसे बोला गया कि CACP के द्वारा जो भी रिकमेंडेशन देती है जरूरी नहीं है गवर्नमेंट उसे फॉलो करे, वो बाइंडिंग नेचर की नहीं होती, ये बात बिल्कुल करेक्ट है। यानी कि आप ये कह सकते हो ये जो कमीशन जो भी एडवाइस देती है वो एक तरह से एडवाइस नेचर का, एडवाइजरी बॉडी एक तरह से है, और ये सिर्फ एक सुझाव है, सजेशन है, फॉलो किया भी जा सकता है नहीं भी किया जा सकता है, ये गवर्नमेंट के ऊपर है। अब आपके लिए क्वेश्चन ये बन जाता है क्या MSP हमारे लिए एक सोल्यूशन है हमारे फार्मर के लिए है, यस या नो? तो आप कमेंट करके बताइए कि मेनली MSP प्रोवाइड कर देने, MSP प्रोवाइड करने से सारी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती, बल्कि हमारी कंट्री में फार्मर के लिए एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करना ज्यादा जरूरी है कि भी खेतों के लिए जो भी सामान की जरूरत होती है वो अवेलेबल होने चाहिए, जो भी आजकल साइंटिफिक रिसर्च वगैरह होती है वो सारी जगह चीजें फार्मर तक इजीली अवेलेबल हो तो वो ज्यादा फायदेमंद होगी। रोड वगैरह अच्छी होनी चाहिए, मार्केट प्रॉपर मिले और मेनली जो प्राइस है उनकी जो कॉस्ट लग रही है वो कॉस्ट रिकवर हो और उन्हें कुछ बेनिफिट हो, ताकि जो 2022 का जो टारगेट है हमारी कंट्री में फार्मर की इनकम इंक्रीज करने का, डबल करने का, तब जाके इंक्रीज की जाएगी। सिर्फ MSP प्रोवाइड कर देने से सॉल्व नहीं होगा। इसलिए ये चीजें आपके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है और ये क्वेश्चन भी आपके लिए आज के टाइम पे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। बाकी आप लोग जानते ही हैं Minimum support price क्या होता है, एक तरह से मिनिमम प्राइस जो कि गवर्नमेंट के द्वारा प्रोवाइड किया जाता है फार्मर को कि भी अगर उसे लॉस से बचाने के लिए। तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन बी हो जाता है, ओनली सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है। With reference to municipal bond consider the following statement. इस क्वेश्चन में आपसे ये Municipal Bond के बारे में पूछा जा रहा है, उसके रिगार्डिंग में ये फर्स्ट स्टेटमेंट है और ये सेकंड स्टेटमेंट है। दोनों स्टेटमेंट में से आपको करेक्ट स्टेटमेंट चूज करना है। According to first statement, municipal bond is a debt security issued by the central government for the municipalities. हमारी कंट्री में जितनी भी म्युनिसिपैलिटीज है, यानी कि सिटी के अंदर जो नगर पालिका या म्युनिसिपैलिटी है, उसके लिए एक डेप्ट सिक्योरिटी टाइप का एक बॉन्ड इशू किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा। और कौन सी गवर्नमेंट करती है? सेंट्रल गवर्नमेंट। ये आपसे फर्स्ट स्टेटमेंट में बोला जा रहा है। सेकंड स्टेटमेंट बोला जा रहा है कि Lucknow become the first city to raise municipal bond in country India. हमारी कंट्री के अंदर अगर बात करें, इंडिया के अंदर बात करें, तो लखनऊ ऐसी सिटी बन गई है जिसने सबसे पहले Municipal Bond जारी किया है, इशू किया है। तो ये दो स्टेटमेंट आपके सामने है। अब आपको बताना है कि करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। ऑप्शन ए के अकॉर्डिंग फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन बी के अकॉर्डिंग सेकंड स्टेटमेंट है करेक्ट है, और ऑप्शन सी के अकॉर्डिंग थर्ड स्टेटमेंट करेक्ट है, और ऑप्शन डी में आपसे बोला जा रहा है कि करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन डी है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लीजिए। अब इस क्वेश्चन को अगर थोड़ा ध्यान से देखिए तो फर्स्ट स्टेटमेंट में आपसे बोला गया कि भी ये सेंट्रल गवर्नमेंट इशू करती है। सेकंड स्टेटमेंट में आपसे बोला जा रहा है एक तरह से कि लखनऊ ऐसी सिटी बन गई है जो इस तरह की बॉन्ड को इशू करने वाली सिटी बन गई है। तो एक चीज तो ये होगी, ये दोनों ही स्टेटमेंट एक दूसरे को कंट्राडिक्ट कर रही है। फर्स्ट में जैसे आपको हिंट मिल गया कि सेंट्रल गवर्नमेंट, सेकंड में आपको हिंट मिल गया कि भी ये स्टेट गवर्नमेंट या फिर सिटी, सिटी की तरफ से ये इशू की जाती है। तो यानी कि आप ये कह सकते हो कि भी सी ऑप्शन तो कभी भी पॉसिबल नहीं है आपका आंसर। ठीक है, ये चीज क्लियर हो गया होगा। सी तो दोनों करेक्ट तो हो ही नहीं सकते। ठीक है, चलिए ये एक हिंट है आपके लिए। चलिए आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट अच्छे से कर लीजिए। तो इस क्वेश्चन की अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो यहाँ दोनों ही स्टेटमेंट, फर्स्ट स्टेटमेंट भी और सेकंड स्टेटमेंट भी बिल्कुल ही गलत है। गलत क्यों है कि जैसे मैंने आपको बताया था कि भी दोनों स्टेटमेंट एक दूसरे को कंट्राडिक्ट कर रही है। ठीक है, तो ये जो काम करती है ये स्टेट गवर्नमेंट इशू करने का काम करती है, सेंट्रल गवर्नमेंट इशू नहीं करती है Municipal Bond. ठीक है, तो आप ये कह सकते हो फर्स्ट स्टेटमेंट जो हमारे पास था वो बिल्कुल गलत है। अभी क्या हुआ है कि यूपी गवर्नमेंट के द्वारा बोल सकते हो, या फिर आप यूं कह सकते हो कि लखनऊ म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन जो है उन्होंने बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के अंदर अपने आप को लिस्ट करवाया विद 200 करोड़ रुपीस वैल्यू के साथ, ठीक है, जिसकी वजह से ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और जैसे मैंने आपको बताया ये जो बॉन्ड होता है ये स्टेट गवर्नमेंट इशू करता है और स्टेट गवर्नमेंट से रिलेटेड है, ठीक है। और ये जो बॉन्ड जारी किया जाता है मेनली पर्टिकुलर एरिया के अंदर, सिटी वगैरह में कि इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए और जो भी हाईवे वगैरह, ब्रिज वगैरह या स्कूल से रिलेटेड जो प्रोजेक्ट है उसे फुलफिल करने के लिए ये इशू किया जाता है, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है। बाकी सेकंड स्टेटमेंट की बात करें तो लखनऊ ऐसी कोई पहली सिटी नहीं है हमारी कंट्री में जो ये काम करने वाली है, बल्कि लखनऊ की बात करें तो ये नाइन्थ सिटी हमारी कंट्री में बन गई है जो इस तरह की एक्टिविटी कर रही है फंड को रेस करने के लिए। इससे पहले अगर बात करें कि बिटवीन 1997 टू 2010 इस बीच में काफी सिटी इस तरह के प्रोजेक्ट को लेके आई थी अपने लिए, और जिसमें से बेंगलुरु, अहमदाबाद और नासिक जैसी सिटी है जो इस तरह की एक्सपेरिमेंट पहले ही कर चुकी है और 1400 करोड़ से ज्यादा भी फंड रेस कर चुकी है। तो दोनों ही स्टेटमेंट गलत है, तो करेक्ट स्टेटमेंट आपके हिसाब से जो हो गया अब यहाँ पे वो डी हो गया, यानी कि दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है तो करेक्ट आंसर हमारा डी हो जाता है। With reference to Malayan giant squirrel consider the following statement. अब आपसे यहाँ पे एक स्क्वेरल यानी कि गिलहरी के बारे में क्वेश्चन पूछा जा रहा है और उसके रिगार्डिंग में ये तीन स्टेटमेंट है। According to first statement it is found mostly in evergreen and semi evergreen forest, यानी कि इसके लोकेशन के बारे में आपसे बताया जा रहा है कि इस तरह का जो स्पीसीज है वो पाया जाता है ऐसे एरिया में, ऐसे एनवायरनमेंट में जहां एवरग्रीन या फिर सेमी ग्रीन फॉरेस्ट होगा, उस एरिया में पाया जाएगा। और सेकंड स्टेटमेंट में आपसे बोला जा रहा है it is endemic to the Malay peninsula. Malay peninsula जो है उस एरिया में ये एंडेमिक कैटेगरी के अंदर आते हैं, यानी कि उस एरिया में ये पाया जाता है, सिर्फ ये आपसे बोला जा रहा है। और थर्ड स्टेटमेंट में आपसे बोला जा रहा है कि it is listed as a critical endanger category in IUCN red list. IUCN की जो रेड लिस्ट होती है उसके अंदर बोला जा रहा है जो क्रिटिकल इंडेंजर कैटेगरी के अंदर इसे डाला गया है, ठीक है। तो ये तीन स्टेटमेंट आपके सामने, आपको बताना है कि करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। ऑप्शन ए के अकॉर्डिंग फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन बी के according second and third statement correct है, और ऑप्शन सी में आपसे बोला जा रहा है first and third statement correct है, और ऑप्शन डी में आपसे बोला जा रहा है कि तीनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। तो करेक्ट स्टेटमेंट आपके अकॉर्डिंग क्या है, क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लीजिए। तो इस क्वेश्चन के अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो फर्स्ट स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है, बाकी जो स्टेटमेंट आपके लिए वो गलत है। यानी कि आप ये कह सकते हो कि सेकंड स्टेटमेंट जहां इसके बारे में आपसे बोला गया कि भी लोकेशन की बात में बोला गया कि ये मलाय पेनिनसुला में ये पाया जाता है उससे बिलोंग करता है, नहीं, ये बल्कि और भी ऐसी एरिया है जहां से ये बिलोंग करता है, यानी कि ग्लोबली बहुत सारी जगह पे साउथ चाइना और चाइना की जो साउथ वाला एरिया उधर पाया जाता है, Thailand, Laos, Vietnam, Burma, Sumatra, Java, ये सारे। अगर हम अपनी कंट्री की बात करें तो हमारी कंट्री में जो नॉर्थ ईस्ट में जितने फॉरेस्ट वगैरह है उधर पाया जाता है। वेस्ट बंगाल, सिक्किम, असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, यानी कि काफी ऐसे एरिया है जहां पे ये स्पीसीज पाई जाती है। तो आप ये कह सकते हो सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट नहीं है, यानी कि गलत है। और फर्स्ट स्टेटमेंट की बात करें जिसमें आपसे बोला गया कि ये कि भी ये सेमी, सेमी एवरग्रीन या फिर एवरग्रीन जो फॉरेस्ट है वहां पाया जाता है, हाँ ये बात बिल्कुल करेक्ट है। बाकी थर्ड स्टेटमेंट में आपसे इसके कंजर्वेशन के बारे में बताया गया कि इसे क्रिटिकल डेंजर कैटेगरी के अंदर डाला गया, ये बात गलत है। बल्कि अगर इस स्पीसीज की बात करें तो आईयूसीएन की जो रेड लिस्ट है उसके अंदर इसे नियर थ्रेटन की कैटेगरी के अंदर डाला गया है। ठीक है, तो आप ये कह सकते हो कि फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है और सेकेंड एंड थर्ड स्टेटमेंट हमारे पास गलत है। तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन ए हो जाता है, ओनली फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है। आज आपके लिए क्वेश्चन ये है, आपको ये बताना है कि ये जो आईयूसीएन की जो लिस्ट होती है इस लिस्ट के अकॉर्डिंग आपको बताना है कि किसी भी फाइव स्पीसीज का नाम बताना है आपको जो कि नियर थ्रेटन कैटेगरी के अंदर है, और फाइव ऐसी स्पीसीज का नाम बताना है जो क्रिटिकल इंडेंजर कैटेगरी के अंदर है। ठीक है, तो फाइव इसके, फाइव इसके, ठीक है, कैटेगरी के जो स्पीसीज डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज है उनके नाम आपको बताना है। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में इतना ही है। आप अपना स्कोर जरूर कमेंट करके बताइए कि आपने कितने क्वेश्चन के आंसर सही किया। ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए और पहली बार वीडियो को देख रहे हैं चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए।